चलिए दोस्तों, आपको कुछ अलग तरीके से बताते हैं कि fox ka vilom Shabd क्या होता है और आज की इस वीडियो के अंदर आपको फॉक्स के विलोम शब्द के बारे में हम अच्छे से अच्छे जानकारी देंगे। आप बस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। हम आपको सबसे पहले बता देते हैं कि विलोम शब्द किसे कहते हैं, ताकि आप फॉक्स के विलोम शब्द को अच्छी तरह से याद कर सकें। तो दोस्तों जरा ध्यान से सुनिए कि वे शब्द जो एक दूसरे के विपरीत या उल्टा अर्थ देते हो उन्हें विलोम शब्द कहते हैं। और वहीं पर अगर हम फॉक्स के विलोम शब्द की बात करते हैं तो दोस्तों आपको बता देते हैं कि fox ka vilom Shabd विक्सन होता है, यानी दोस्तों fox ka vilom Shabd विक्सन होता है। और यह आपको अच्छी तरह से याद करना है, जिसके लिए आप भी हमारे साथ दोहराएं कि fox ka vilom Shabd विक्सन होता है। इसके अलावा दोस्तों अब हम आपको बता देते हैं कि फॉक्स का अर्थ क्या है और विक्सन का अर्थ क्या है, ताकि आप ये फॉक्स का जो विलोम शब्द है उसे और भी अच्छी तरह से समझ सकें। तो आइए दोस्तों जानते हैं कि फॉक्स का अर्थ क्या होता है। फॉक्स का हिंदी में अर्थ होता है नर लोमड़ी, यानी जो नर लोमड़ी होती है उसे ही अंग्रेजी में फॉक्स कहते हैं। और वहीं पर अगर हम विक्सन के अर्थ की बात करते हैं तो दोस्तों विक्सन का हिंदी में अर्थ होता है लोमड़ी, यानी जो लोमड़ी होती है उसे ही अंग्रेजी में विक्सन कहते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आपने अभी यह समझा कि फॉक्स का अर्थ क्या है और विक्सन का अर्थ क्या है, तो आप अभी यह काफी अधिक अच्छी तरह से समझ सकते हैं कि fox ka vilom Shabd क्या होता है। तो आइए दोस्तों अब हम आपको एक बार फिर से बता देते हैं कि fox ka vilom Shabd क्या होता है। तो दोस्तों जरा ध्यान से सुनिए कि fox ka vilom Shabd विक्सन होता है, यानी दोस्तों fox ka vilom Shabd विक्सन है। और यह आपको अच्छी तरह से याद करना है, जिसके लिए आप भी हमारे साथ दोहराएं कि fox ka vilom Shabd विक्सन होता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर आपने सीखा कि fox ka vilom Shabd क्या होता है। अगर आपको इसके बारे में अच्छी जानकारी प्राप्त हुई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें।